नमस्ते दोस्तों, एक और नए वीडियो में आपका स्वागत है। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि मार्केट ओपन होने से पहले ही आप कैसे यह पता कर सकते हैं कि आज का मार्केट ऊपर जाने वाला है या फिर नीचे जाने वाला है। यह आपके लिए काफ़ी अच्छा अपॉर्चुनिटी होगा यदि आप मार्केट में ट्रेडिंग करते हैं या फिर इन्वेस्टिंग करते हैं, दोनों में से कोई एक भी आप करते हैं तो आपके लिए यह जानना बेहद ज़रूरी है कि आज का मार्केट बुलिश रहने वाला है या फिर बियरिश रहने वाला है। यदि आप इसे जान जाते हैं तो मार्केट से आप काफ़ी अच्छा खासा प्रॉफिट बना पाएंगे। तो कैसे ये काम होता है, क्या प्रोसेस होता है, चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं और समझते हैं। तो सिंपल नहीं, मैं अपने Laptop का स्क्रीन रिकॉर्डिंग ऑन करता हूं, उसके बाद से मैं आपको समझाता हूं। तो अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो इस वीडियो को लाइक कर दें। चैनल पे पहली बार आ रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि चैनल पर जो भी नया वीडियो अपलोड किया जाए उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल जाए, आपसे कोई भी वीडियो मिस ना हो। तो सिंपल है, चलिए अपने डैशबोर्ड पे आते हैं। यहाँ से आने के बाद से आप जिसमें ट्रेडिंग करते हैं, आपको किस में ट्रेडिंग करना चाहिए, निफ्टी 50 में करना चाहिए, बैंक निफ्टी में करना चाहिए, फिर निफ्टी में करना चाहिए या फिर अदर जो भी इंडेक्स होते हैं उसमें ट्रेडिंग आपको करना चाहिए। आपको समझ में नहीं आ रहा है तो इस पर मैंने ऑलरेडी वीडियो बनाया हूँ जो कि आप यहाँ पे देख सकते हैं। आपको इस वीडियो को वॉच कर लेना है तो आपको यह क्लियर हो जाएगा कि आपको किस में ट्रेडिंग करना चाहिए। उसके बाद से आपको यहाँ पे, चलिए मैं आपको बैंक निफ्टी में ही समझाता हूँ। तो सिंपल ही चार्ट वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करेंगे उसके बाद से यहाँ पर आपको बगल में यहाँ पे पॉपअप आउट चार्ट का ऑप्शन दिखेगा, इस पर क्लिक करेंगे तो चार्ट जो है पूरी तरह से लोड हो जाएगा। तो सिंपल ही आपको इस पर क्लिक कर देना है। यहाँ पे देख सकते हैं कि चार्ट लोड ले रहा है, यहाँ पे चार्ट आ चुका है। उसके बाद से यहाँ पे जस्ट बैक में ऊपर में आप देखेंगे तो यहाँ पे एक नया ऑप्शन ऐड हुआ है, नया पे एक यहाँ पे ऑप्शन आया है बिट्स न्यू का। ये ऑप्शन क्या है इसके बारे में नेक्स्ट वीडियो में बात करूंगा। इस वीडियो में जिस ये वीडियो का जो टॉपिक है उसी के बारे में बात करेंगे। तो चलिए अपने वीडियो के मेन टॉपिक पे आते हैं और समझते हैं कैसे आप जान पाएंगे कि अब मार्केट आज बुलिश होने वाला है या फिर बियरिश होने वाला है, अगले दिन का भी आप जान पाएंगे। तो सिंपल ही चार्ट पे आना है। चार्ट पे आने के बाद से यहाँ पे आपको टाइम फ्रेम देखने के लिए मिल जाता है। तो सिंपल ही आपको इस टाइम फ्रेम पे क्लिक करना है और यहाँ से टाइम फ्रेम आपको वन डे पे कर लेना है, यानी कि एक दिन टाइम फ्रेम पे आ जाना है। आने के बाद से अब आपको यहाँ पे चार्ट को देखना है। चार्ट को यहाँ पे देखना है कि चार्ट यहाँ पर मार्केट का जो ट्रेंड है वह कौन सा है। तो मार्केट का जो ट्रेंड होता है तीन ट्रेंड होता है। बेसिकली जो है मार्केट में तीन ही ट्रेंड होते हैं, इसी के आधार पे मार्केट चलता है, काम होता है। सबसे पहला जो ट्रेंड होता है मार्केट का वह अप ट्रेंड होता है। इसके जस्ट विपरीत जो है मार्केट यदि नीचे की ओर फॉल करता है तो उसको डाउन ट्रेंड कहा जाता है। और एक मार्केट ऐसा होता है ना तो अप साइड में मूव करता है ना तो डाउन साइड में मूव करता है, बल्कि मार्केट एक रेंज में फंसा हुआ रहता है। तो इस तरह के मार्केट को साइडवेज मार्केट कहते हैं। इसमें मार्केट अप साइड में ब्रेक आउट देता है तो यहाँ पे कॉल साइड में जा सकते हैं, और डाउन साइड में ब्रेक ब्रेक डाउन देता है तो यहाँ पे आप पुट साइड में जा सकते हैं। तो मार्केट का जो ट्रेंड कितने होते हैं बेसिकली आपने समझ लिया। इसमें हम देखेंगे कि वन डे टाइम फ्रेम पे मार्केट का ट्रेंड कैसा है। चलिए इसको और जूम कर लेते हैं, काफ़ी पास में ला लेते हैं तो आपको काफ़ी अच्छे से दिखेगा और समझने में भी आसानी होगी। तो यहाँ पे यहाँ पे आप देख पा रहे हैं मार्केट का जो ट्रेंड है अभी जो है अप ट्रेंड में। यहाँ से मार्केट का जो ट्रेंड था पूरे डाउन ट्रेंड में था, यहाँ पे मार्केट बियरिश था यहाँ तक। यहाँ से जो है मार्केट जो है अब जो है बुलिश की ओर जा रहा है। थोड़ा सा यहाँ पे मार्केट नीचे आया है, फिर से मार्केट जो है यहाँ से अप साइड की ओर मूव कर रहा है। तो यहाँ से आपको यह क्लियर हो जा रहा है कि आ, वन डे टाइम फ्रेम पे मार्केट का जो ट्रेंड है वह अप ट्रेंड में है। यानी कि आपको क्या करना है, अगले दिन का प्लान करना है, आपको कॉल साइड में जाना है। यानी मार्केट का मूवमेंट जो है बुलिश है, यानी कि अधिकतर बुलिश ही है। यदि आप हैवी क्वांटिटी लेते हैं, हैवी क्वांटिटी लेने का मतलब यह है कि डेली जो है आप निफ्टी फिफ्टी में एक लॉट से ट्रेडिंग करते हैं, यानी कि पंद्रह क्वांटिटी लेते हैं, तो आप यदि आपका सेटअप जो बनता है, स्ट्रेटजी जो बनता है कॉल साइड में, तो आप जो है इसका डबल कर सकते हैं, यानी कि तीस ले सकते हैं, दो लॉट में जा सकते हैं अगर कॉल साइड में ट्रेड बनता है तो। अगर नहीं बनता है तो आपको पंद्रह, आपको इसी से काम करना है। आप अधिक काम करते हैं तो आपको जितना कम से कम लॉट रख के काम करेंगे तो आपके लिए बेहतर होगा। अगर ट्रेड जो है आपके अगेंस्ट में जाता है तो आपको कम क्वांटिटी लेना है, अगर ट्रेड जो है आपके फेवर में जाता है तो आपको अधिक क्वांटिटी लेकर ट्रेड करना है। अब ऐसा नहीं है कि और ज़्यादा अधिक नहीं ले लेना है, आपको उतना ही अधिक लेना है जो कि रिस्क रिवार्ड को आपको मेंटेन रख सके, आप अपना रिस्क रिवार्ड मेंटेन रख सके, आपको उतना ही लेना है। तो वन डे टाइम फ्रेम पे आप देख लिए, आपको आ, मार्केट का जो ट्रेंड है वह पता चल गया। उसके बाद से आपको सिंपल है फाइव मिनट टाइम फ्रेम पे आना है। उसके बाद से यहाँ पे आज, आज डेट देख सकते हैं कि सात सितंबर है, तो अगले दिन के लिए ये सभी प्लान करना है अगले दिन के लिए। अगर आपके पास कोई भी स्ट्रेटजी नहीं है तो चैनल पे ऑलरेडी स्ट्रेटजी वाला वीडियो अपलोड किया गया है, फाइव मिनट कैंडल स्ट्रेटजी। आपको यहाँ पे जस्ट यहाँ पे नीचे में फाइव मिनट कैंडल स्ट्रेटजी, आपको यह वीडियो वॉच कर लेना है। इस वीडियो को काफ़ी लोगों ने देखा है और प्यार भी दिया है, तो ये स्ट्रेटजी बिल्कुल वर्क कर रहा है और करता भी है। उसके बाद से आपको यही स्ट्रेटजी को फॉलो करना है। अगले दिन मार्केट बुलिश रहेगा या बियरिश रहेगा, आप इस तरह से एनालाइज करके वन डे टाइम फ्रेम का इस्तेमाल करते हुए आप समझ जाएंगे। आई होप कि आपको यह वीडियो पसंद आया है। इस वीडियो को लाइक करें, चैनल पे पहली बार आ रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें ऐसे ही वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।